JEE PAPER 2 की तैयारी में जो स्टूडेंट्स लगे हुए हैं उनकी सबसे बड़ी चिंता मैथमेटिक्स को लेकर है। मेरे से काफ़ी स्टूडेंट्स टेलीफोन करके सवाल पूछते हैं, सर मैथमेटिक्स के लिए कौन सी किताबें रेफ़र करें, मैथमेटिक्स की तैयारी कैसे करें, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि JEE PAPER 2 में जो पिछले सालों का उनका अनुभव है, पिछले सालों के पेपर्स उन्होंने देखे हैं, तो उनको ऐसा प्रतीत होता है कि मैथमेटिक्स के सवाल खासे मुश्किल सवाल हैं। तो उनको एक बड़ा एक मन में भय रहता है कि मैथमेटिक्स का 100 नंबर के क्वेश्चंस मैथमेटिक्स के आएँगे तो उसमें अगर उन्होंने अच्छा नहीं परफॉर्म करा तो उनकी परफॉर्मेंस खराब हो सकती है, टोटल उनकी अंक जो है घट सकते हैं। दोस्तों, मैं सारे स्टूडेंट्स को यही एडवाइस करता हूं कि आप टोटल गणित देखिए क्या है। टोटल नंबर है 400, 400 में से 200 नंबर है आर्किटेक्चर Aptitude के और 100 नंबर है sketching के और 100 नंबर है मैथमेटिक्स के। आखिर के 10-15 दिन में आप अपने मैथमेटिक्स को नहीं सुधार सकते। अगर आपने 11वीं 12वीं में मैथमेटिक्स ठीक से नहीं पढ़ा है तो इन 15 दिनों में अगर आप मैथमेटिक्स पे अपनी सारी ऊर्जा, सारी शक्ति, सारी एनर्जी खर्च करेंगे तो आपकी सारी एनर्जी बर्न आउट हो जाएगी। तो मैं स्टूडेंट्स को ये एडवाइस करता हूँ कि आर्किटेक्चर Aptitude पे फोकस करें, sketching पे फोकस करें, रोजाना 5 से 6 स्केच बनाएं, आर्किटेक्चर Aptitude के मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करें। ढेरों आर्किटेक्चर एंट्रेंस की बुक्स हैं जिसमें मॉक टेस्ट दे रखे हैं। पिछले सालों के पेपर्स को अगर आप सॉल्व करेंगे, two D three D visualisation के, पेपर फोल्डिंग के, पेपर पंचिंग के, बिल्डिंग्स के बारे में, आर्किटेक्ट्स के बारे में, मटेरियल्स के बारे में, तो वो सारे के सारे सवाल आपको बहुत मदद करेंगे। देखिए, हर सवाल इसमें 4 नंबर का है, चाहे वो मैथमेटिक्स का सवाल हो चाहे आर्किटेक्चर Aptitude का। मैथमेटिक्स का आप 4 नंबर का एक सवाल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, उसके 2 से 3 मिनट लग जाते हैं। लेकिन आर्किटेक्चर Aptitude का अगर आप सवाल सॉल्व करते हैं तो आप 25 से 30 सेकंड में उसको सॉल्व कर सकते हैं। टोटल समय आपका सिर्फ 3 घंटे का है। उस 3 घंटे में से अगर आपने 1.5 घंटा मैथमेटिक्स पे बर्बाद कर दिया तो आर्किटेक्चर Aptitude के ढेरों सवाल आपके छूट जाएंगे और sketching के आपके सवाल छूट जाएंगे। मैं सारे स्टूडेंट्स को एडवाइस करता हूं कि 2 स्केच अगर आपको बनाने को आ रहे हैं, स्केचेस को पूरा बनाइए। आप ये मत कीजिए कि एक स्केच पे आपने सारी एनर्जी लगा दी और दूसरा स्केच आप छोड़ के आ गए। अगर 50 नंबर का एक स्केच है, दूसरा स्केच 50 नंबर का है, एक स्केच अगर आपने छोड़ दिया तो 50 में से आपका 0 आएगा। दोनों स्केच आपने बनाए लेकिन बहुत बढ़िया नहीं बनाए तो दोनों में आपको कुछ ना कुछ नंबर मिल जाएंगे। यही बात मैथमेटिक्स में और Aptitude में लागू होती है। मैथमेटिक्स के अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व करने में, 5 क्वेश्चन सॉल्व करने में 1.5 घंटा खराब कर दिया तो Aptitude के आपके जो क्वेश्चन है 50 क्वेश्चन, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे। तो इन आखिर के दिनों में मैथमेटिक्स पे कंसंट्रेट मत करो। जितना मैथमेटिक्स आपने 11वीं 12वीं में सीख लिया, अगले 15 दिन में कोई जादू नहीं है कि आप मैथमेटिक्स अपना इंप्रूव कर सको। कंसंट्रेट करो आर्किटेक्चर Aptitude पे और sketching पे। शुभकामनाएं, नमस्कार।